ऐसे व्यक्ति को क्या करना चाहिए जो डेड सीरियस हो?
Dead or serious?
आपने कल डेड सीरियस ना होने की बात की थी।
Yeah. <laughs> It once happened.
एक बार की बात है,
There was a Sufi master,
बासरा में एक सूफी फकीर रहते थे।
Basra.
बासरा जानते हैं आप? बासरा
Is a place which is famous for pearls in Iraq.
ये इराक का एक शहर है जो मोतियों के लिए मशहूर है, या आजकल बमबारी के लिए मशहूर है, जिस भी चीज के लिए हो। तो किसी ने आकर कहा, हमें कोई सीख दीजिए। उन्होंने मना कर दिया, कोई सीख नहीं है। इसके बाद और भी खास लोग उनके पास आने लगे और कहने लगे, हमें कोई सीख दीजिए।
Coming to him and said, please give us a teaching.
उन्होंने कहा, कोई सीख नहीं है। अब वो सबको सीख देने से मना करते थे, इसलिए उनका बहुत नाम हो गया।
Now, because he refused to teach, he became
एक दिन उस इलाके में एक महान विद्वान आए जो सारे ग्रंथों और बाकी बातों में पंडित थे।
a great scholar in the area who and everything, he insisted, you have to
उन्होंने आकर जोर दिया, आपको सीख देनी ही होगी। आपके पास कुछ ऐसा है जो किसी विद्वान के पास नहीं है।
no scholar can have, I'm beginning to realize that.
मुझे इसका एहसास हो रहा है।
So you have to teach, you cannot keep it to yourself.
आपको सीख देनी ही होगी। आप इसे अपने तक सीमित नहीं रख सकते। तो
So, the Sufi said, I am not teaching to you, not because I'm not willing, because you are not willing.
सूफी गुरु ने उन्हें देखकर कहा, मैं तुम्हें सीख नहीं दे रहा, इसलिए नहीं क्योंकि मैं तैयार नहीं हूं, ऐसा इसलिए है क्योंकि तुम तैयार नहीं हो।
The scholar said, I'm not willing, I'm here, I'm…
विद्वान बोला, मैं तैयार नहीं हूं, मैं खुद ही यहां आया हूं, मैं ही आपसे पूछ रहा हूं और आप कह रहे हैं कि मैं तैयार नहीं हूं।
I'm the one who is asking. And you're saying I'm not willing.
मैं तुम्हें जो सीख दूंगा तुम उसे लेना नहीं चाहोगे।
The teaching that I give,
उसने कहा, कौन सी सीख है?
what is the teaching?
क्या तुम तैयार हो? मैं किसी भी चीज के लिए तैयार हूं। तो सूफी गुरु भीतर गए और वहां से गंदा सा एक कपड़े का टुकड़ा ले आए और उसे देकर बोले, इसे लंगोट की तरह पहन लो, अपने सारे चोगे और अच्छे कपड़े उतार दो, इसे लंगोट की तरह पहन लो।
Inside, a dirty-looking piece of cloth and gave it to him and said, as your loincloth, you take off all your robes and nice clothes, wear this as your loincloth. The scholar looked at this dirty piece of cloth, said, what this?
विद्वान ने उस मैले कपड़े को देखकर कहा, इसे?
Not just that, then I will give you an empty can with a string, wear it around your neck.
इतना ही नहीं, मैं तुम्हें एक खाली डब्बा और रस्सी भी दूंगा, उसे अपने गले में पहन लो। और मैं तुम्हें मीठी गोलियां भी दूंगा, पेपरमिंट।
I will give you sweets, peppermint. You go on the street to the market.
फिर तुम बाजार की सड़क में निकल जाओ।
All the young boys look at you and tease you and throw stones at you.
सारे लड़के तुम्हें देखकर सताएंगे और पत्थर मारेंगे। जो भी तुम्हें पत्थर मारे, तुम एक पेपरमिंट निकालना और मुस्कुराते हुए उसे एक पेपरमिंट दे देना।
Whoever throws a stone at you, take out a peppermint, grin at them and give them a peppermint.
विद्वान बोला, यह तो बहुत ही मूर्खता भरी बात है।
What will happen town if I do such a ridiculous thing?
अगर मैं ऐसे मूर्खता भरे काम करने लगा तो शहर में मेरा क्या होगा? मैंने कहा था ना कि तुम सीख लेने के लिए तैयार नहीं हो,
Because the question is just this, do you want a teaching that you like or do you want something that transforms?
क्योंकि सवाल यही है, क्या आपको अपनी पसंद की सीख चाहिए या आपको ऐसी सीख चाहिए जो आपको रूपांतरित कर दे? सवाल बस यही है। तो अब आप ये सवाल पूछ रहे हैं, मैं डेड सीरियस हूं।
So now you're asking the question, I'm dead serious. So the first and foremost thing is you must make yourself
तो सबसे पहले आपको अपने आप को नॉन सीरियस करना होगा, जो मुमकिन नहीं है।
non-serious. So the only way is to be ridiculous, you know.
तो अपने आप को नॉन सीरियस करने का एक ही तरीका है कि आप कुछ मूर्खता भरी चीज करें।
Can you do that?
क्या आप कर सकते हैं? क्या आप अभी उठकर एक नाच दिखा सकते हैं? कीजिए, थोड़े इंडियन तरीके से कीजिए। Indian dance. नहीं, आपको इंडियन डांस करना है।
So,
देखिए, आप थोड़े कम सीरियस हो रहे हैं। कम से कम डेड तो नहीं है, सीरियस तो है पर डेड नहीं। तो अपने जीवन को थोड़ा ढीला कीजिए, थोड़ा ज्यादा हंसिए, खुद को आसपास के लोगों के साथ शामिल कीजिए। ऐसे काम कीजिए जो आपको बहुत ज़रूरी नहीं लगते। ऐसे काम मत कीजिए जो बहुत ज़रूरी हों। छोटे छोटे काम कीजिए। आपके लिए सीधे साधे काम करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप जीवन में बहुत ज़रूरी काम ही करते रहे तो आप डेड सीरियस हो जाएंगे। बर्ट्रेंड रसल, जो एक अंग्रेज थे, बर्ट्रेंड रसल ने कहा, अगर आपको लगने लगा है कि आप कोई बहुत महत्वपूर्ण काम कर रहे हैं तो छुट्टी लेने का समय आ गया है। तो छुट्टी का मतलब भारत आने से नहीं है।
So holiday does not mean coming to India.
हर दिन 24 घंटे में आपको छुट्टी लेनी चाहिए अपनी सीरियसनेस से।
Holiday is every day in those twenty-four hours you must take a holiday from your seriousness. From your seriousness has come essentially because of your self-importance.
सीरियसनेस इसलिए आई है क्योंकि आप खुद को बहुत अहमियत देते हैं।
You hold yourself as an important person.
आप खुद को एक महत्वपूर्ण इंसान मानते हैं। मैं चाहता हूं कि आप खुद को इस अस्तित्व में धूल के एक कण की तरह देखें।
I want you to see you are like a speck of dust in this existence.
कल सुबह अगर आप गायब हो जाएं तो बेशक भारत में कोई आपको मिस नहीं करेगा।
Tomorrow morning if you disappear, I'm sure in India nobody will miss you.
यहां तक ऑस्ट्रेलिया में भी लोग ज्यादा चिंता नहीं करेंगे।
Down under, they won't bother much, you know.
कुछ मुट्ठी भर लोग याद करेंगे और वो भी कुछ दिनों में भूल जाएंगे,
They will also forget soon enough. Isn't it so?
है कि नहीं?
Oof! Nature does oof, you're gone.
कुदरत उफ करती है, आप चले जाएंगे और इस दुनिया को कुछ नहीं होगा।
And nothing will happen in this world.
सब कुछ अच्छे तरीके से होता रहेगा, आपके न रहने पर भी।
Everything will happen wonderfully well even if you're not there. Every human being should be aware of this every moment of his life.
हर इंसान को अपने जीवन के हर क्षण में इसके प्रति जागरूक रहना चाहिए।
It does not matter what the whole world says about you.
इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सारी दुनिया आपके बारे में क्या बोलती है।
It does not matter how significant a work you're doing.
इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना महत्वपूर्ण काम कर रहे हैं।
You must understand that tomorrow morning the world will move on fine without you.
आपको यह समझना चाहिए कि कल सुबह आपके बिना संसार बहुत मजे से चलेगा।
आप चाहे जो भी हों, है कि नहीं? अगर आप खुद को लगातार ये याद दिलाते रहेंगे तो आपके पास सीरियस होने का कोई कारण नहीं होगा। डेड होने का तो बिल्कुल भी नहीं। और अभी से डेड ना हो, उसके लिए समय आएगा। अभी जिंदा रहने का समय है।